Conjuring Universe के इस फेमस डॉल एनवेल को तो आप जानते ही होंगे इसे कई लोग एनवेला कहते हैं और ये डॉल कितनी खतरनाक है इसे तो आप जानते ही है पर क्या होगा अगर ये बाहर निकल जाए क्या आपको पता है कि साल 2020 के अगस्त के महीने में एक न्यूज आ रही थी कि जो ये एनवेल डॉल है उकल्ट म्यूजियम कनेक्टिकट में से वो 14 अगस्त की सुबर 3 बज़े एसकेप कर गए यानी म्यूजियम से भाग गए और जो गूगल पे एनवेल डॉल की विक्कीपीरिया पेज है उसे किसी ने चालाकी से चेंज कर दिया और उस विक्कीपीरिया पेज पे लिखा था कि सुबर 3 बज़े एनवेल डॉल अचानक से कहीं भाग गई जब दुनिया भर में लोग ये बात सुन रहे थे क्योंकि ये ओफिशल विक्कीपीरिया सोर्स से आ रही थी तो सब के अंदर चिल्स आ गया था तो बाद में एड और लॉरिन वारिन के सन इनलोड टोनी स्पेरा जोकी एड और लॉरिन वारिन के बाद अब ये उस म्यूजियम को ओन करते हैं उसके मालिक है उन्होंने इस बात को क्लियर करते हुए एक वीडियो अपलोड किया कि ऐसा कुछ नहीं है यूमर इतना फैल गया था कि उनको खुद ये कलियर करना पड़ा इन्होंने कहा कि एनबेल डॉल आज भी वही है और उन्होंने विक्कीपीडिया पेच के उस लाइन को करेक्ट भी करवा दिया उन्होंने ये भी कहा कि यहां हाई सिक्योरिटी सिस्टेम भी मौजूद है और किसी को चिंता करने की जरूरत नहीं है बट बाइचैंस अगर वो निकल गई किसी चोर ने अगर चोरी के मकसद से उनको चोरी करके निकाल दिया क्योंकि वो इतनी valuable है इतनी famous है तो अगर ऐसा हुआ तो पता नहीं क्या होगा paranormal expert ऐसा कहते हैं कि अगर ऐसा हुआ तो वो वही करेगी जो वो हमेशा से करती थी उसको उस ग्लास में बन करने के पहले वो जब बाहर थी जब वो अपनी जगार से गायब होके कहीं और चली जाती थी और ऐसी कितनी किस्से आपने सुनी होगी ऐसी भी कई घटनाए हो चुकी है जिसमें कोई इनसान उसके ग्लास पे ऐसे मार मार के उसका मजाफ उड़ा रहा था और नेक्स थिंग पता है क्या हुआ वो जब घर पे जा रहा था तो उसका एक्सिडेंट हो गया और वो मरते मरते बज़ गया ऐसी टाइप की मिस्टीरियस कहानिया और रेड़ी हो चुकी है वहाँ उस म्यूजियम में जाके उसका मजाफ उड़ाने वाले लोगों के साथ अगर एनबेल के बारे में कोई सुनता है न तो डरना बिल्कुल कॉमन है ऐसी कहानियों को सुनके सच में गूस बंस आ जाते हैं आज के लिए बस इतना ही अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्र